हेलो स्टूडेंट्स, पिछले लेक्चर में हमने नाउन की डेफिनेशन और उसकी इंपॉर्टेंस को समझा। आज के लेक्चर में हम identification ऑफ अ नाउन के बारे में बात करने वाले हैं। दोस्तों, आज के लेक्चर में आपको मैं एक ऐसी टेक्निक बताऊंगा, आप उस टेक्निक को जब फॉलो करोगे एक सेंटेंस में, तो उस सेंटेंस में जो भी Nouns प्रेजेंट है आपको बहुत ही आसानी से पता लग जाएगा। यानी कि Nouns को आइडेंटिफाई करने की एक स्ट्रैटेजी है ये। तो दोस्तों, इस स्ट्रैटेजी के लिए आपको एक चीज आइडेंटिफाई करनी है जो कि है एक्शन, कि एक सेंटेंस में क्या चीज हो रही है। देखिए, पहला सेंटेंस देखिए, Nidhi writes a letter to Rohan on her desk in the midnight. ये एक सेंटेंस है। यहां पर जो निधि है वो रोहन को लेटर लिख रही है अपने डेस्क पर रात को। ठीक है दोस्तों, अब यहां पर एक्शन क्या परफॉर्म हो रहा है? निधि नहीं, ये तो एक पर्सन का नाम है। रोहन नहीं, ये भी एक पर्सन का नाम है। डेस्क वो तो वो जगह है, प्लेस है। मिडनाइट टाइम है। एक्शन क्या परफॉर्म हो रहा है? राइट्स। देखिए क्या हो रहा है, कुछ ना कुछ लिखा जा रहा है, तो राइट्स हमारा एक्शन है। एक बारी आपने ये एक्शन को आइडेंटिफाई कर लिया ना, फिर ये स्ट्रैटेजी आप बहुत ही आसानी से समझ पाएंगे। करना हमें ये है, ये जो एक्शन है इससे हमें क्वेश्चंस पूछने हैं। कौन से क्वेश्चंस पूछने हैं? Who, whom, what, where, when, यानी कि कौन, किसको, क्या, कहां और कब। हमें ये सारे क्वेश्चंस पूछने हैं इस एक्शन से, और ये क्वेश्चन पूछने से आपको जो भी आंसर मिलेगा ना, वो आंसर ही आपका नाउन होगा। इतनी आसान सी चीज है, ट्राई करके देखते हैं। देखिए, राइट्स, हु राइट्स, कौन लिख रहा है? निधि। हमें आंसर क्या मिला? निधि। तो निधि एक नाउन है, पर्सन का नाम है, है ना दोस्तों। ऐसे ही होम राइट्स, किसको लिख रही है? रोहन को। रोहन भी एक नाउन हो गया। व्हाट राइट्स, क्या लिख रही है? लेटर, लेटर नाउन हो गया। वेयर राइट्स, कहां पर लिख रही है? अपने डेस्क पर, तो डेस्क एक नाउन हो गया। ऐसे ही व्हेन राइट्स, मिडनाइट, तो मिडनाइट भी एक नाउन हो गया। देखा दोस्तों आपने कितनी इजीली इस पूरे सेंटेंस में जो भी Nouns थे हमने उनको आइडेंटिफाई कर लिया। क्या करके? सिर्फ अपने एक्शन को आइडेंटिफाई करके और उस एक्शन से ये क्वेश्चंस को पूछ के। इतना आसान है दोस्तों। चलिए सेकंड सेंटेंस पे भी यही स्ट्रैटेजी अप्लाई करते हैं। Rohan return from China last week. अब दोस्तों यहां पे एक्शन क्या है? रिटर्न, वो लौट के आया है, है ना दोस्तों। अब रिटर्न से क्वेश्चंस पूछते हैं। Who returned? Rohan. Rohan noun है। होम रिटर्न, ये इंफॉर्मेशन गिवन नहीं है। व्हाट रिटर्न, एक ही बात है रोहन, ये भी सेंस नहीं बना रहा। वेयर रिटर्न, कहां से आया है? चाइना से, तो चाइना एक नाउन है। When return, last week.
अब दोस्तों थोड़ी सी कंफ्यूजन हो सकती है। देखिए, जब हमने रिटर्न से पूछा व्हेन रिटर्न, वो कब लौटा है, आंसर आया लास्ट वीक। अब लास्ट वीक में से कौन सा दोस्तों नाउन है? क्या लास्ट एक नाउन है या वीक एक नाउन है? स्टूडेंट्स, जब भी ऐसी कंफ्यूजन होना, आप पहले तो एक चीज नोट करो, ये दोनों वर्ड साथ साथ आ रहे हैं, लास्ट वीक इकट्ठे एक सेंटेंस में प्रेजेंट है। ऐसे में दोस्तों आपको आइडेंटिफाई करना है कि मेन नाउन कौन सा है और उसको डिस्क्राइब करने वाला वर्ड कौन सा है। देखिए यहां पर लास्ट वीक में जो लास्ट ये वर्ड है ये वीक को डिस्क्राइब कर रहा है। कौन सा वीक? लास्ट वीक। तो दोस्तों हमें सवाल किससे पूछना है? एक्शन से, हमें नाउन से नहीं पूछना है। तो यहां पर लास्ट हमारा नाउन नहीं होगा, पर वीक नाउन जरूर होगा, क्योंकि दोस्तों जो लास्ट है वो तो वीक को डिस्क्राइब कर रहा है, वो एक डिस्क्राइबिंग वर्ड है। इसका grammar का अलग टॉपिक है, हम फ्यूचर लेक्चर्स में पढ़ेंगे। पर यहां पर मेन नाउन क्या है? वीक। तो वीक एक नाउन होगा। आई होप दोस्तों कि आपको ये सेंटेंस भी बिल्कुल क्लियर है। थर्ड सेंटेंस की बात करते हैं। देखिए, Ruchika my sister plays ludo. ठीक है दोस्तों, अब यहां पर एक्शन क्या परफॉर्म हो रहा है? प्लेस, कुछ ना कुछ खेला जा रहा है। तो देखिए, हु प्लेज रुचिका, तो रुचिका एक नाउन है। होम प्लेस किसके साथ खेलती है? इंफॉर्मेशन गिवन नहीं है। व्हाट प्लेस, क्या खेल रही है? लूडो, तो लूडो एक नाउन है। वेयर प्लेस नहीं बताया गया, व्हेन प्लेस नहीं बताया गया। स्टूडेंट्स, अब यहां पर आपने एक चीज शायद से मिस कर दी। जब हमने प्लेस से पूछा हु प्लेस, तो आंसर दो हो सकते हैं, रुचिका और सिस्टर। ऐसे केसेस में दोनों ही हमारे Nouns कंसिडर किए जाते हैं। तो मतलब कि सिस्टर भी एक नाउन है, क्योंकि दोस्तों अगर मैंने पूछा हु प्लेस, कह सकता हूं सिस्टर, है ना, तो इसीलिए सिस्टर भी एक नाउन है और रुचिका भी एक नाउन है। मतलब कि दोस्तों आपने अभी तक दो लॉस पढ़े। पहला लॉ क्या था कि जब कोई दो वर्ड इकट्ठे आ रहे हैं तब आपको आइडेंटिफाई करना है कि रियल नाउन कौन सा है और डिस्क्राइबिंग वर्ड कौन सा है। और फिर आपको यह भी ध्यान रखना है कि एक ही क्वेश्चन के दो आंसर्स भी हो सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अब ये फोर्थ सेंटेंस सॉल्व करते हैं। देखिए, Tom gave us two free tickets to the basketball game. देखिए यहां पर एक्शन क्या है? गेव, कुछ ना कुछ दिया जा रहा है। हु गेव, किसने दी? टॉम ने। होम गेव, किसको दी? अस। अब स्टूडेंट्स, क्या अस यहां पर हमारा एक नाउन है? नहीं दोस्तों। देखिए हमने क्या पढ़ा था नाउन की डेफिनेशन में कि वो किसी भी person, thing, quality, state, action, इन सब का एक नाम है। क्या अस एक नाम है? नहीं दोस्तों। तो फिर ये क्या है? ये भी हम फ्यूचर लेक्चर्स में पढ़ेंगे, ये एक grammar का डिफरेंट टॉपिक है। मतलब कि दोस्तों अगर आपको किसी भी वर्ड में कंफ्यूजन हो रही है कि ये नाउन है या नहीं, तो पहले तो आप ये क्वेश्चंस पूछ लो। अगर ये क्वेश्चन से भी आपको वो कंफ्यूजन दूर नहीं हुई है तो आइडेंटिफाई करो क्या नाउन की जो हमने डेफिनेशन पढ़ी थी उसमें वो वर्ड क्लासिफाई हो रहा है। अगर हाँ तो मतलब कि वो नाउन है, अगर नहीं तो मतलब कि नाउन नहीं है। तो मतलब कि दोस्तों अस यहां पर नाउन नहीं है। व्हाट, व्हाट गिव, क्या दिया? टू फ्री टिकट्स। देखिए तीनों वर्ड साथ साथ हैं। डिस्क्राइब टिकट्स को किया जा रहा है टू और फ्री की मदद से, मतलब कि रियल नाउन हमारा सिर्फ टिकट्स है, टू और फ्री सिर्फ डिस्क्राइबिंग वर्ड है। ठीक है दोस्तों, वेयर गिव, कहां दी गई, इंफॉर्मेशन गिवन नहीं है। व्हेन गिव, इंफॉर्मेशन गिवन नहीं है। स्टूडेंट्स अब यहां पर दोबारा वही चीज आती है कि एक क्वेश्चन के दो आंसर हो सकते हैं। जब मैंने पूछा गिव से कि व्हाट गिव, क्या दिया गया, तो स्टूडेंट्स यहां पर आंसर आया टू फ्री टिकट्स। ये भी तो कहा जा सकता है कि बास्केटबॉल गेम की टू फ्री टिकट्स। तो इस केस में ये जो बास्केटबॉल गेम है ये भी एक नाउन कंसिडर करने लायक है। अब यहां पर वही चीज है, दो वर्ड्स इकट्ठे आ रहे हैं तो हमें आइडेंटिफाई करना है कि कौन सा वर्ड रियल नाउन है और कौन सा डिस्क्राइबिंग वर्ड है। तो स्टूडेंट्स यहां पे बास्केटबॉल गेम को डिस्क्राइब कर रहा है कि कौन सी गेम, बास्केटबॉल गेम। तो इसीलिए गेम हमारा नाउन है और बास्केटबॉल यहां पर गेम को सिर्फ डिस्क्राइब कर रहा है। तो स्टूडेंट्स इन चारों सेंटेंस से आपको ये स्ट्रैटेजी तो क्लियर हो गई, परंतु ये जो लास्ट सेंटेंस था, क्या हम इससे ये कह सकते हैं कि बास्केटबॉल नाउन ही नहीं है? नहीं दोस्तों, देखिए बास्केटबॉल एक गेम का नाम है तो वो नाउन जरूर है, परंतु इस सेंटेंस में वो गेम को डिस्क्राइब कर रहा है तो इसलिए वो नाउन नहीं है। अगर कोई सेंटेंस होता कि रोहन प्लेज बास्केटबॉल, तो रोहन नाउन होता, प्लेज तो एक्शन है और बास्केटबॉल भी नाउन होता। वो उस टाइम कोई डिस्क्राइबिंग वर्ड नहीं है, वो एक ऑब्जेक्ट है। तो यानी कि बास्केटबॉल नाउन कंसिडर किया जा सकता है, पर इस पर्टिकुलर सेंटेंस में नहीं। आई होप दोस्तों कि अब आपको identification ऑफ अ नाउन के टॉपिक में कोई भी डाउट नहीं है। स्टूडेंट्स नेक्स्ट लेक्चर में हम बात करने वाले हैं काइंड्स ऑफ Nouns के बारे में। वो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि उससे आपको और भी बहुत ज्यादा क्लियर हो जाएगा कि Nouns क्या होते हैं, क्या चीज नाउन है, क्या चीज नहीं है। बेसिकली हम Nouns के टाइप्स को समझने वाले हैं। तो इसीलिए स्टूडेंट्स मिलते हैं अगले लेक्चर में।
स्टूडेंट्स, आई एम श्योर आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। तो इसी तरह से इंटरेस्टिंग तरीके से अगर आप सारे कॉन्सेप्ट्स, थ्योरीज, डिफरेंट चैप्टर समझना चाहते हैं तो डाउनलोड करिए pustack app, क्योंकि इस ऐप पर आपको बहुत कुछ मिलेगा। सैम्पल पेपर्स हो, टिप वीडियोस हो, different lectures, back exercise solutions, बहुत कुछ। So what are you waiting for? Download PuStack app.